सिवान में एक बच्ची की मौत हो गई। बच्ची ने अभी पूरी दुनिया देखी ही नहीं थी कि उससे पहले ही Doctor की लापरवाही के कारण उसकी मौत हो गई। ये कहना गलत नहीं होगा कि Doctor ने बच्ची की जान ले ली। महिला परिवार वालों को जरा सा भी पता नहीं था कि जब हम लोग अस्पताल जाएंगे तो Doctor हमारे साथ ऐसा खेल खेलेगा कि जिस बच्चे को उसके माँ पापा और परिवार वाले नहीं देख पाए, उसकी Doctor की लापरवाही के कारण जान चली गई। महिला अपने बच्चे के लिए कई सपने सजा रखी थी, लेकिन वो सारे सपने चकनाचूर हो गए। परिवार वालों का रो रो कर बुरा हाल है। माँ अपने कानों पर विश्वास नहीं कर पा रही थी कि उसकी बच्ची इस दुनिया में नहीं रही। महिला अस्पताल पहुंचे बच्चे को जन्म देने के लिए Doctor उसे कमरे में ले गए। सब कुछ सही चल रहा था। बच्चे का जन्म भी धरती पर हो गया। बच्चा अभी कुछ ही पल इस दुनिया को देख पाया कि उसके बाद Doctor ने उसे गलत इंजेक्शन दे दिया, जिसके कारण उसकी मौत हो गई। जरा सोचिए क्या बीत रही होगी उस माँ पर जिस माँ ने नौ महीने तक अपने बच्चे को पेट में पाल रखा, उसको Doctor की लापरवाही के कारण मौत हो गई। बता दें कि ये मामला सिवान जिले का है, जहां सिवान में प्रसव के दौरान एक बच्ची की मौत हो गई। बता दें कि ये मामला सिवान जिले का है, जहां सिवान में प्रसव के दौरान एक बच्ची की मौत हो जाने के बाद पीड़ित परिजनों ने जमकर बवाल काटा है। पीड़ित महिला के परिजनों का आरोप है कि Doctor के गलत इलाज की वजह से उसकी नवजात बच्ची की मौत हो गई है। घटना जिले के नगर थाना क्षेत्र के स्टेशन रोड स्थित न्यू Siwan नर्सिंग होम का है। वहीं पीड़ित महिला की पहचान मुफस्सिल थाना क्षेत्र के छोटपुर गांव निवासी शहजाद अली की छब्बीस वर्षीय पत्नी साबिया परवीन के रूप में हुई है। घटना के संबंध में पीड़ित परिजनों ने बताया कि एक साल पहले ही शहजाद अली की साबिया परवीन के साथ शादी हुई। ये उसकी पहली बच्ची थी और पहली बच्ची इस दुनिया में आते ही थोड़ी देर के बाद Doctor की लापरवाही के कारण मौत हो जाती है और अभी भी Doctor खुलेआम घूम रहे हैं। ऐसे ऐसे डॉक्टरों पर ऐसी कार्रवाई करनी चाहिए ताकि दोबारा किसी मरीज का इलाज न कर पाए। चार महीने से पीड़िता साबिया परवीन का इलाज न्यू Siwan नर्सिंग होम में Doctor अंतरा सिंह के पास चल रही थी। आज शनिवार को प्रसव होने का आखिरी समय था। आज सुबह सुबह हम लोग साबिया परवीन को लेकर Doctor के क्लिनिक पहुंचे। उसके बाद उसे भर्ती करा लिया गया। प्रसव भी हुआ, लेकिन बच्चे से मिलने नहीं दिया। फिर Doctor व अस्पताल कर्मियों के द्वारा अस्पताल के आगे और पीछे दोनों गेट में ताला लगा दी गई। इसके बाद धीरे धीरे जानकारी हुआ कि नवजात बच्ची की प्रसव के दौरान मौत हो गई। इसके बाद परिजनों ने हंगामा शुरू कर दिया। परिजनों का आरोप है कि Doctor की गलत इंजेक्शन और इलाज की वजह से नवजात बच्ची की मृत्यु हो गई है। बता दें कि इधर हंगामे के बाद मौके पर पहुंची नगर थाने की पुलिस ने लोगों को समझा बुझाकर मामले को शांत कराया है। घटना में नवजात बच्ची की मौत होने पर मृतका के नाना सरवर आलम ने Doctor अंतरा सिंह पर गंभीर आरोप लगाते हुए बताया कि इस घटना में बच्ची की मौत होने के बाद जब हम लोग अस्पताल पहुंचे तो देखा कि Doctor के द्वारा भारी संख्या में पुलिस बल को तैनात किया गया है। उन्होंने पुलिस से आरोपी Doctor के खिलाफ कार्रवाई करने की मांग की है। एक मां अपने बच्चे को इसलिए देखने से पहले उसकी बच्ची की मृत्यु हो गई और वह Doctor अभी भी घूम रहा है। जिला प्रशासन को चाहिए कि ऐसे डॉक्टरों का क्लिनिक बंद कर दे और ऐसे Doctor को कड़ी से कड़ी सजा दे। बहरहाल इस खबर पर आपकी क्या राय है, comment बॉक्स में जरूर बताएं।